नमस्कार, दूरदर्शन समाचार के विशेष कार्यक्रम आमने सामने में आप सभी दर्शकों का एक बार फिर स्वागत है। मैं हूं अजीत द्विवेदी। दर्शकों, आमने सामने में आज हमारे साथ मौजूद हैं डॉक्टर उमेश चंद्र पांडे, जो कि इंदिरा गांधी राष्ट्रीय मुक्त विश्वविद्यालय जबलपुर के क्षेत्रीय निदेशक हैं। उमेश चंद्र जी, बहुत बहुत स्वागत है आपका कार्यक्रम में।
जी धन्यवाद।
उमेश चंद्र जी, बात किया जब भी इंदिरा गांधी राष्ट्रीय क्षेत्रीय मुक्त विश्वविद्यालय की बात आती है, जब भी जब भी इसकी बात आती है कि जो इग्नू वो शिक्षा के क्षेत्र में नवाचार के लिए जाना जाता है, उसका एक बहुत व्यापक क्षेत्र है, चाहे वो राष्ट्रीय स्तर की बात की जाए अंतर्राष्ट्रीय स्तर की बात की जाए, उसकी शाखाएं बाहर भी है।
जी जी।
तो किस तरीके से जो विश्वविद्यालय है वो उच्च शिक्षा के क्षेत्र में काम कर रहा है, क्योंकि आपका प्रदेश में लंबा अनुभव रहा है, आपने भोपाल में भी काम किया है और पूरे प्रदेश में इग्नू को लेकर लंबे समय तक आप जुड़े रहे हैं, सत्ताईस वर्ष करीब हो चुके हैं आपको।
जी जी जी।
तो इग्नू किस तरह की गतिविधियां कर रहा है, किस तरह की चीज़ों को वो आगे बढ़ा रहा है?
जी, निश्चित रूप से आपका ये कहना सही है कि इग्नू बेसिकली इनोवेशन और फ्लेक्सिबिलिटी, ये जो दो इसके की पॉइंट्स हैं, जो नवाचार और जो इसका लचीलापन है, ये इसके सबसे बड़े दो ऐसे गुण हैं जिसकी वजह से आज ये सारे विश्व में जाना जाता है। आज इग्नू को विश्व का सबसे बड़ा विश्वविद्यालय कहा जाता है और वो इसलिए कहा जाता है क्योंकि इसकी जो इनरोलमेंट है और जो इसका जो अधिकार क्षेत्र है, जो इसका नेटवर्क है, वो दुनिया में ऐसा किसी अन्य विश्वविद्यालय का नहीं है।
जी।
तो ये एक इसीलिए संभव हो पाया है कि इग्नू ने नवाचारी ढंग से और एक लचीली शिक्षा व्यवस्था के जरिए एक आम आदमी तक शिक्षा पहुंचाने की पहल की। इस बारे में मैं आपको एक सबसे इम्पोर्टेंट बात ये कहना चाहूँगा कि एक आम आदमी तक शिक्षा पहुंचाने का और कोई भी जरिया जो कि नवाचारी ढंग से ही हो सकता है। और आज तो जब हम सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स के बारे में बात कर रहे हैं तो विश्व में नवाचारी ढंग कार्य करने का ही मुख्य प्राथमिकता हो गई सभी संस्थानों की।
जी।
एक जो एक बिजनेस एज यूजुअल वाली अप्रोच अब काम करने वाली नहीं है, अब इनोवेशन ही काम करेगा। और यही कारण है कि अब जब इनोवेशन के जरिए हम आगे बढ़ते हैं, समाज की सभी जो डिस्पैरिटीज़ हैं उनको काटते चलते हैं और एक आम आदमी तक बड़े आसानी से पहुंच जाते हैं। मैं आपको बताऊं कि इंदिरा गांधी नेशनल ओपन यूनिवर्सिटी ने हमारे जो जबलपुर क्षेत्रीय केंद्र में मैं बात करूंगा और उसके अलावा हम भोपाल में भी इससे पूर्व में रहा हूं, हमने कई नए ऐसे पहल की हैं, जैसे कि यहाँ पर भोपाल शहर के अंदर जो स्लम एरियाज़ में जो ऐसी महिलाएं जो कि अपनी स्कूल की पढ़ाई बीच में छोड़ चुकी थी, तो वो स्लम्स में रहती थी, आम रोज़मर्रा की ज़िंदगी में है, तो वो कि शिक्षा से जाहिर है बहुत दूर थी, हमने उनको शिक्षा की व्यवस्था मिलाने की एक अभूतपूर्व पहल की और हमारी क्लासेस हम इन महिलाओं के लिए हम स्लम्स में ही लगाते थे।
अगर जी।
तो ये एक नया ढंग है कि हमारे एक्सपर्ट्स गांव स्लम्स में जाते थे, उनको हम बड़े नवाचारी ढंग से हमने उनको जागरूक किया। जैसे कि हम लोग के नुक्कड़ नाटक के, के माध्यम से, हमने अपने रेडियो प्रोग्राम्स के माध्यम से उनको जागृत किया और अल्टीमेटली हम उच्च शिक्षा की धारा में लेके आए।
जी जी।
तो उसके लिए हमने एक अपने एक खास प्रोग्राम है जिसका उपयोग किया, जिसको हम कहते हैं बैचलर्स प्रिपरेटरी प्रोग्राम। ये एक ऐसा शैक्षिक कार्यक्रम, एक ऐसा कार्यक्रम है, एक ब्रिज प्रोग्राम है ये कि अगर कोई अपनी पढ़ाई, स्कूल की पढ़ाई बीच में छोड़ दे माना, तो उसको हम शिक्षा की मुख्य धारा में लाने के लिए इस ब्रिज प्रोग्राम का इस्तेमाल करते हैं।
जी।
हम कोई भी व्यक्ति अगर वो अठारह साल का है और उसने अगर किस अपनी पढ़ाई, स्कूल की पढ़ाई की ही नहीं, माना उसने पांचवी छठी के बाद भी छोड़ दिया, मैं तो कहता हूँ, और तो उसको अगर हम ये छः महीने का कोर्स करा दें और वो इसको पास कर ले, तो उसके बाद हम उसको एलिजिबल मानते हैं अपने विश्वविद्यालय में B A, B com, B T S या बी एस डब्ल्यू जैसे शैक्षिक कार्यक्रमों के लिए, जिसके लिए अदरवाइज लोगों को टेन प्लस टू किया होना चाहिए।
जी जी। मतलब तमाम तरह की जो एक अवसर है वो प्रदान करता है इग्नू, क्योंकि अगर आप बीच में अगर आपने ड्रॉप आउट कर दिया है तो उसके बाद भी आप विश्वविद्यालय में एडमिशन ले सकते हैं, उसके बाद आप वहाँ पे अपनी शिक्षा पूरी करके डिग्री प्राप्त कर सकते हैं।
तो जी अवसर प्रदान करता है। जी। जी। जी जी, मैं कहूँगा ये एक बहुत बड़ा एक नवाचारी पहल थी जो कि और कोई विश्वविद्यालय मुझे लगता है आज तक किसी ने सोचा भी नहीं होगा कि हम एक स्कूल ड्रॉप आउट्स को शिक्षा की मुख्यधारा में इस इस तरीके से ला सकते हैं।
जी।
इसके अलावा कई हमारे नवाचार ढंग से, जैसे हमने Madhya Pradesh में एक योजना शुरू की मोबाइल स्टडी सेंटर की, जैसे डिंडोरी में जो कि जबलपुर क्षेत्रीय केंद्र के अंतर्गत आता है, हमने एक वहाँ पर, वहाँ की पॉपुलेशन डेंसिटी डिंडोरी की बहुत कम है, जाहिर है, और गांव में रहने वाले जो ऐसे वंचित समूह हैं जो कि अपने शहरों तक नहीं आ पाते क्योंकि वहाँ पर जो अपने ट्रांसपोर्ट का नेटवर्क बहुत पुअर है, वहाँ पर पोस्टल।
हाँ उमेश चंद जी, मैं थोड़ा अपना प्रश्न इसमें जोड़ना चाहूँगा कि जिस तरीके से आपका जो कार्य क्षेत्र रहा है अभी फिलहाल, जो आपका क्षेत्रीय निदेशक हैं आप जबलपुर जोन के देखा जाए तो उसमें जो अधिकांश जो इलाके हैं वो जनजातीय क्षेत्र ज़्यादा है वहाँ पर, या ग्रामीण क्षेत्र कहें या फिर हम रिमोट एरिया कहें, जहाँ पर कि उतना शिक्षा का प्रसार प्रसार नहीं है।
जी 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 जी
अगर हायर एजुकेशन की बात करें, उच्च शिक्षा की बात करें, तो वो तो वहाँ पर एक दूर की कौड़ी साबित होती है, क्योंकि स्कूल ही शिक्षा अभी वहाँ पर पहुँच पहुँच रही है काफ़ी जगहों पर। तो वहाँ पर उच्च शिक्षा के लिए आपको चूँकि दायित्व बहुत बढ़ जाता है, क्योंकि पूरा क्षेत्र जो है अधिकांश ट्राइबल क्षेत्र है, तो वहाँ आप किस तरीके से इग्नू के माध्यम से उच्च शिक्षा को वहाँ प्रमोट कर रहे हैं या लोगों को उससे जोड़ने की कोशिश कर रहे हैं?
जी, आपका प्रश्न बहुत रेलिवेंट है। मैं कहूँगा कि Madhya Pradesh एक ऐसा स्टेट है जहाँ पर कि ट्राइबल पॉपुलेशन का परसेंटेज सबसे ज़्यादा है, ट्वेंटी परसेंट ट्राइबल पॉपुलेशन है यहाँ पर, और इसलिए हमारी जिम्मेदारी और भी ज़्यादा हो जाती है। और एक ओपन यूनिवर्सिटी के नाते हमारी जिम्मेदारी और भी ज़्यादा इसलिए बढ़ जाती है क्योंकि हमारी एक प्रायोरिटी है उन वंचित समूहों तक पहुंचना। तो इसके लिए जैसे मैंने आपके डिंडोरी के बारे में कहा था, ये एक ट्राइबल डिस्ट्रिक्ट है, हमने वहाँ पर मोबाइल स्टडी सेंटर की योजना शुरू की थी, वहाँ बालाघाट है, मंडला है और अनूपपुर है, शहडोल, ये सारे जगहों पर हमारा नेटवर्क है।
जी। डिंडोरी है, बालाघाट है, मंडला है, जी हाँ, छिंदवाड़ा के आसपास का क्षेत्र है। जी।
हमने विभिन्न संस्थानों के साथ में एमओयू साइन किए हैं और उनके उन, उन संस्थानों के अंदर हमने अपने अध्ययन केंद्र स्टैब्लिश किए हुए हैं। ये अध्ययन केंद्र हमने ऐसे संस्थानों में शुरू किए हैं जिनका इन ट्राइबल कम्युनिटीज़ के साथ में काम करने का एक लंबा अनुभव रहा है।
जी।
तो जाहिर है कि वो कम्युनिटीज़ इन संस्थानों में आके अपनी पढ़ाई कर सकती हैं, उनकी काउंसलिंग सेशंस और स्टूडेंट सपोर्ट सर्विसेज हम इन संस्थानों में देते हैं। इनको अध्ययन केंद्र कहा जाता है इस योजना को। तो ये एक तरीका है जिसके माध्यम से हम इन ट्राइबल कम्युनिटीज़ को अप्रोच कर पाते हैं।
जी।
अभी इस बार हमने एक और नई बात की है, हमने जो भी S C S T background के स्टूडेंट्स हैं इन सब के लिए फीस माफ़ कर दी है। पिछले पायलट बेसिस पर हमने जुलाई साइकिल के लिए किया और इस बार हमारे ट्राइबल कम्युनिटीज़ के जो बच्चे हैं उनकी पार्टिसिपेशन अप्रत्याशित रूप से बढ़ी है और जनवरी वाली साइकिल के लिए भी ये लागू रहेगी।
पूरे। तरह माफ़ कर दी। जी।
और इस वक्त भी स्टूडेंट्स के पास ऑप्शन है, क्योंकि हमारी सात दिसंबर लास्ट डेट है एडमिशन के लिए अप्लाई करने की। बल्कि मैं कहना चाहूँगा उन सभी दर्शकों को जो कि इस प्रोग्राम को देख रहे हैं, क्योंकि देखिए हमारी हमारा विश्वविद्यालय एक सामाजिक हित में काम करने वाला विश्वविद्यालय है और हमने अगर फीस माफ़ की है तो ये एक बहुत बड़ी पहल है और उसके लिए ये आ, सारे का सारा मानव संसाधन मंत्रालय के पहल पर किया गया है और इस तरीके से उन सभी ट्राइबल कम्युनिटीज़ के बच्चों को बहुत बड़ी मदद मिलेगी मैं कहूँगा, क्योंकि आमतौर पे क्या होता है उनको शायद पहले फ़ीस जमा करनी होती है फिर उनको रिम्बर्समेंट होती है, तो अब वो इस चीज़ से छूट गए हैं।
जी।
तो उसके अलावा हमने उन्नत भारत अभियान एक नया शुरू किया जिसके तहत हमने कुछ विलेजेस को अडॉप्ट किया है। और आ, मैं आपको बताऊंगा कि एक तामिया विलेज जो है छिंदवाड़ा में हमारे अधिकार क्षेत्र में आता है, वहाँ से हमारे करीब 35 बच्चों ने बीएसडब्ल्यू शैक्षिक कार्यक्रम में तामिया गांव से एडमिशन लिया।
जी।
तो हमने भी एक एक इंच आगे बढ़ के हमने कहा कि ठीक है, अगर इतने बच्चे इसी गांव से हैं तो हम हमारे एक्सपर्ट गांव में जाके काउंसलिंग देंगे। हमारे
अच्छा उमेश चंद्र जी, आपने बात करी तमाम तरह की, जो आपने अध्ययन केंद्रों की बात की कि आप अध्ययन केंद्र स्थापित करते हैं दूर दराज के इलाकों में जहां तक की सामान्यतः पहुंच नहीं है उच्च शिक्षा की या शिक्षा व्यवस्था की, लेकिन देखा जाता है कि जो शहरी इलाके होते हैं वहाँ पर तो शिक्षा का स्तर बड़ा ही उच्च होता है, जो भी संस्थान होते हैं, कॉलेज होते हैं, यूनिवर्सिटी होती हैं, लेकिन जैसे तो रिमोट एरिया पर आप जाते जाते हैं तो वो गुणवत्ता कहीं ना कहीं क्षीण होती जाती है।
जी।
तो उस गुणवत्ता को बनाए रखने के लिए आप किस तरह से प्रयास कर रहे हैं?
जी, Indira Gandhi national open university इसी गुणवत्ता के लिए जाना जाता है, क्योंकि Indira Gandhi national open university में जो हम अपने स्टूडेंट्स को जो मटेरियल देते हैं ये देश के बड़े बड़े प्रतिष्ठित संस्थानों के विशेषज्ञों द्वारा लिखा जाता है।
जी।
ये कोई आ, एक एक अकेला व्यक्ति नहीं लिखता, इसको कई लोग मिलकर लिखते हैं। अगर अगर हम बीए कार्यक्रम के बारे में मैं आपसे बात करूं तो हमारे जेएनयू या दिल्ली यूनिवर्सिटी या ऐसी बड़ी संस्थाओं के जो सीनियर प्रोफेसर्स हैं ये हमारे कोर्स प्रिपरेशन की कमिटीज़ में इन्वॉल्व हैं, वो खुद इस मटेरियल को लिखते हैं।
जी।
उसके बाद हमारे विशेषज्ञ उसको एक डिस्टेंस लर्निंग फॉर्मेट में लाके तब उसको फाइनली प्रिपेयर करते हैं। उसको इस तरीके से प्रिपेयर किया जाता है कि उसका लैंग्वेज का स्टैंडर्ड और उसको उसका जो कंटेंट है वो देश के सर्वश्रेष्ठ एक्सपर्ट्स द्वारा बनाया गया है। तो इसके लिए विश्व विश्व स्तर पर इग्नू को काफ़ी सराहना मिली और इसको एक सेंटर ऑफ एक्सेलेंस का दर्जा दिया गया है। तो पहली चीज़ जो हम अपने स्टूडेंट्स को देते हैं वो सेल्फ इंस्ट्रक्शनल मटेरियल, जिसके लिए कि आज इग्नू को अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर एक सेंटर ऑफ एक्सेलेंस के नाम पर जाना जाता है। तो गुणवत्ता के नाम पर तो पहली चीज़ ये हम करते हैं। उसके अलावा हमारा जो सबसे बड़ी चीज़ मैं कहूँगा जो हम करते हैं वो हमारा आईसीटी का नेटवर्क है, जो हमारे देश के मुख्यालय में एक इलेक्ट्रॉनिक मीडिया प्रोडक्शन सेंटर है जो जापानीज कोलेबोरेशन से बनाया गया था, जहां से हम अपने बल्कि टीवी चैनल्स भी लंबे समय तक चलाते रहे हैं और बहुत जल्दी वो शीघ्र और शुरू होने वाले हैं। और वहाँ पर विशेषज्ञ हैं।
ऑडियो विजुअल प्रोडक्शन के, और हमारे जो एकेडमिक एक्सपर्ट्स हैं उन लोगों के साथ बैठते हैं और ऑडियो विजुअल्स बनाते हैं ताकि स्टूडेंट को बेस्ट एजुकेशनल मटेरियल टीवी के ज़रिए, रेडियो के ज़रिए, इसके माध्यम से दिया जा सके। तो ये इससे क्या होता है कि देश का बेस्ट एक्सपर्ट कहीं भी हो, वो इन सूचना और तकनीकी माध्यमों से उस आम आदमी या उस आम बच्चे के घर द्वार पर उपलब्ध रहता है वो कंटेंट। तो ये सब गुणवत्ता इंप्रूव करती हैं। अगर एक बच्चा, अगर हम मैं कहूँ कि डिंडोरी के एक गांव का बच्चा, उसके लिए जेएनयू का एक सीनियर प्रोफेसर कभी आमतौर पर उपलब्ध नहीं होता, ठीक है, वो वो दिल्ली नहीं जा सकता या जेएनयू का प्रोफेसर वहाँ नहीं आ सकता, लेकिन सूचना तकनीकी माध्यमों से तो लोग आपस में जुड़ सकते हैं।
जी।
और ये ये काम है जो कि इग्नू कर रहा है।
जी बिल्कुल, आपने जी
आज इग्नू को टेक्नोलॉजी का सबसे बड़ा यूजर मैं कहूँगा हिंदुस्तान में, जो कि इग्नू है।
सूचना तकनीक जो है इस समय बहुत महत्वपूर्ण विषय है। जी।
और एक एडुसेट सैटेलाइट जब लॉन्च किया गया था उस उसका ग्राउंड लेवल इंफ्रास्ट्रक्चर जनरेशन के काम के लिए जो कमेटी बनी थी, तो हमारे वाइस चांसलर उसमें काफ़ी महत्वपूर्ण रूप में इन्वॉल्व थे।
जी।
तो ये इतनी बड़ी जिम्मेदारियाँ इग्नू को क्यों दी जाती हैं? इसीलिए दी जाती हैं ताकि उनका बेसिक जो मैंडेट है वो यही है कि आम आदमी के घर द्वार में उच्च गुणवत्ता की शिक्षा उसके घर पर उपलब्ध कराई जाए। अब ये कैसे की जाएगी, उसके लिए आईसीटीज़ का या इंफॉर्मेशन कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजीज़ का प्रॉपर यूज किया जाना आवश्यक है। उसके विशेषज्ञ हमारे विश्वविद्यालय में हैं।
जी बिल्कुल, उमेश चंद्र जी ने बहुत बड़ी बात बोली कि सूचना तकनीक का समय है और सूचना तकनीक के उपयोग से हम अपने जो उत्पाद हैं उनकी गुणवत्ता बढ़ा सकते हैं और आम जनता उनको सहज उपलब्ध करा सकते हैं।
जी। जी हाँ।
वक्त है ब्रेक का, जल्द हाजिर होंगे, बने रहिए हमारे साथ।
नव वर्ष के अवसर पर आप अपने शुभकामना संदेश जन जन तक पहुंचा सकते हैं डीडी मध्य प्रदेश के माध्यम से। शासकीय, अर्धशासकीय, अशासकीय संगठन, कॉरपोरेशन, पीएसयू या व्यापारिक संगठन तथा सभी महत्वपूर्ण व्यक्ति, जनप्रतिनिधि नववर्ष के अवसर पर अपने शुभकामना संदेश डीडी मध्य प्रदेश पर प्रसारित करवा सकते हैं। संपर्क करने के लिए कृपया पता नोट करें।
विज्ञापन अनुभाग, दूरदर्शन केंद्र, श्यामला हिल्स, भोपाल। दूरभाष दो छः छः शून्य शून्य चार पाँच।
दूरदर्शन मध्यप्रदेश प्रस्तुत करता है सोमवार से शुक्रवार सप्ताह में पाँच दिन,
कार्यक्रम कृषि दर्शन, शाम साढ़े पांच से छह बजे तक।
बात हो खेत की या खलिहान की,
चने की हो या गेहूं की,
निंदाई गुड़ाई से लेकर बीजोपचार की,
या हो बात हमारे पशुधन की,
इसके अलावा और भी बहुत कुछ।
अब तो इसे YouTube पर भी देखा जा सकता है। तो देखना मत भूलिए कार्यक्रम कृषि दर्शन, दिन में तीन बार केवल दूरदर्शन मध्यप्रदेश पर।
तो देखना मत भूलिए कार्यक्रम कृषि दर्शन, दिन में तीन बार केवल दूरदर्शन मध्य प्रदेश पर।
फिट रहे सदा, जहां आप देखेंगे आपको फिट रखने के अलग-अलग तरीके। यहां आप जानेंगे कि कैसे योग से आप अपने पूरे दिन को एनर्जेटिक रख सकते हैं। फिट रहे सदा, every Thursday and Friday morning 8 AM on your DD Madhya Pradesh.
तरेगनी ने बसाया अपना सुंदर संसार, लेकिन उसकी अपनी ही बहन ने लगाई उसकी खुशियों पर घात।
नभ अब हमारा पति ही नहीं, अब हमारी किस्मत भी है।
क्या फिर भी बरकरार रहेगा तरेगनी का विश्वास? तरेगनी देखते रहिए सोमवार से गुरुवार रात 10 बजे।
सिर्फ ddnational पर, देश का अपना चैनल।
ब्रेक के बाद आप सभी दर्शकों का एक बार फिर स्वागत है। हमारे साथ हैं डॉक्टर उमेश चंद्र पांडे, जो कि क्षेत्रीय निदेशक हैं इंदिरा गांधी राष्ट्रीय मुक्त विश्वविद्यालय के। उमेश चंद्र जी, बात हो रही थी ब्रेक के पहले कि सूचना तकनीक जो है वो किस तरीके से उपयोग की जा रही है इग्नू में और वो किस तरीके से गुणवत्ता बढ़ाई जा रही है।
जी हाँ। जी।
अगर डिजिटल इंडिया की बात की जाए, इस समय तमाम क्षेत्रों में डिजिटल इंडिया को लेकर तमाम तरह के प्रयास किए जा रहे हैं, काम किए जा रहे हैं और हर चीज़ ऑनलाइन की जा रही है, जिससे कि पेपरलेस वर्क को महत्व दिया जा रहा है।
जी।
तो इग्नू इस दिशा में किस तरीके से प्रयास कर रहा है?
जी, डिजिटल इंडिया के बारे में अगर यूनिवर्सिटीज़ के के पार्टिसिपेशन के बारे में बात कहूँगा, मैं कहूँगा कि Indira Gandhi national open university एक ऐसा विश्वविद्यालय है जिसने इस बारे में बहुत कॉन्शियस है। हमने अपने सारे एडमिशन्स की जो प्रक्रिया है वो ऑनलाइन कर दी। आज हमारा कोई भी स्टूडेंट है, अगर गांव का एक बच्चा है, अपने घर में अगर उसके पास इंटरनेट कनेक्टिविटी है या पास के किसी साइबर कैफे में जाए तो हमारे इग्नू का एडमिशन फॉर्म सीधे ऑनलाइन भर सकता और उसकी कंफर्मेशन की फॉर्म जमा करने की कंफर्मेशन उसी वक्त उसके मोबाइल पे उसको मिल जाएगी।
जी।
उसके अलावा जैसे फर्स्ट ईयर से सेकेंड ईयर में बच्चे जाते हैं या सेकेंड ईयर से थर्ड ईयर में जाते हैं, जिसको हम कहते हैं री रजिस्ट्रेशन, तो ये प्रक्रिया भी पूरी हमने ऑनलाइन कर दी। तो इग्नू की पूरी एडमिशन की प्रक्रिया के लिए पहले होता था कि बच्चे को पहले डिमांड ड्राफ्ट बनाओ, एप्लीकेशन फॉर्म, अभी भी कई विश्वविद्यालयों में है ऐसी प्रक्रिया, तो उसके बाद शहर में आओ, तो एक आम गांव का किसान है या कोई भी व्यक्ति जो कि अपनी आजीविका में इन्वॉल्व है, वो उसको जितनी फीस नहीं देनी होती है उससे कहीं ज़्यादा उसके आने जाने में पैसा खर्च हो जाता है।
जी। एक विषय और ध्यान में आया था कि जो परीक्षा है वो भी अब रोटेशन में साल भर होती रहती है कई विषयों की, ये भी शायद एक नई देखिए जी।
तो देखिए, हमारे विश्वविद्यालय में परीक्षा साल में दो बार होती है, एक जून में और एक दिसंबर में।
जी।
तो कुछ समय पहले तो हम लोग ऑन डिमांड एग्जामिनेशन भी चलाते थे, जो कि अभी रुका हुआ है।
जी।
लेकिन मैं जो आपको उस बारे में ये जो चर्चा कर रहा था कि डिजिटल इंडिया में जो हमने क्या क्या किया है, हमारे पास एक ऑनलाइन नॉलेज रिपोजिटरी है जिसमें जिसको कहते हैं ई ज्ञान कोश।
जी। जी जी।
हमारे पास एक ई लाइब्रेरी है अपने स्टूडेंट्स के लिए, जो कि सारे हमारे वेबसाइट में ये प्रोविजंस हैं, जिसके लिए यूनिवर्सिटी ने कई अच्छा खासा पैसा खर्च किया है, ताकि क्योंकि एक गांव का एक बच्चा बहुत दूर दराज के इलाकों में रहने वाला कोई बच्चा है, उसको अच्छी क्वालिटी के एजुकेशनल सपोर्ट, लाइब्रेरी सपोर्ट कैसे दिया जाए, ई लाइब्रेरी की के माध्यम से हम उस तक पहुंचते हैं। उसके अलावा ई ज्ञान कोश है, मैं कहूँगा कि हिंदुस्तान की किसी भी यूनिवर्सिटी द्वारा शुरू किया गया पहला ऐसा नवाचारी ढंग है एजुकेशनल रिपोजिटरी का, जो कि और किसी विश्वविद्यालय ने सोचा भी नहीं था जब हमने इसे शुरू किया।
जी।
और अगर इसके माध्यम से आप हमारी सारी के सारी सिंगल विंडो स्कीम के तहत हमारे सारे प्रोग्राम्स का ऑडियो विजुअल्स, उसके स्टडी मटेरियल सीधे ऑनलाइन एक्सेस कर सकते हैं। तो ये, और हमारे चैनल्स, टीवी चैनल्स, हमारे रेडियो, अभी हमने एक इंटरनेट रेडियो की शुरुआत की है ज्ञानधारा नाम से। तो उसमें आप अगर अपने कुछ चुने हुए प्रोग्राम्स के लिए अभी हमने पायलट बेसिस पे शुरू किया है कि रेडियो के जरिए हमारा इंटरनेट रेडियो चलता रहता है, उसका एक शेड्यूल होता है जो साथ साथ में चलता रहता है। आप अपने देखिए कि मेरे प्रोग्राम का इस पर्टिकुलर टॉपिक पर किस दिन एक रेडियो टॉक आने वाला है, आप उसको सुनिए और उसी वक्त सवाल जवाब कीजिए, तो वो लाइव रहता है।
जी।
तो बहुत अच्छा एक्सपेरिमेंट एक ये भी है।
जी जी।
रेडियो स्टेशंस का एक अच्छा खासा नेटवर्क तो हम काफ़ी लंबे समय तक चलाते रहे हैं ये, ये ज्ञानवाणी वाला नाम से, लेकिन अब ये जो अब आप डिजिटल इंडिया के बारे में बात कर रहे हैं तो जो नॉलेज रिपोजिटरी जो हमारी ई ज्ञान कोश है, हमारे ई लाइब्रेरी के जो फैसिलिटी रिसोर्सेज की जो फैसिलिटी है, और उसके अलावा जो हमारा सारा ऑनलाइन सिस्टम है एडमिशन्स का, एडमिशन्स की कंफर्मेशंस का, ये सारा हमारे डिजिटल इंडिया के पार्टिसिपेशन।
जी, डिजिटल इंडिया की बात कर रहे थे हम लोग तो जी हाँ जी। जी। जी।
और एक बहुत महत्वपूर्ण बात मैं और कहूँगा, वो ये है कि डिजिटल इंडिया के लिए ज़रूरी है कि एक आम आदमी डिजिटली लिटरेट भी हो, और उसके लिए हमारा एक शैक्षिक कार्यक्रम हमने जो शुरू किया था कुछ समय पहले, वो बहुत महत्वपूर्ण हो सकता है।
जी, कंप्यूटर साक्षरता बहुत ज़रूरी है।
कोई भी फंक्शनली लिटरेट व्यक्ति इस कार्यक्रम को कर सकता है, हम उसको कंप्यूटर लिटरेसी प्रोग्राम कहते हैं।
जी।
और हमने अभी एक नई चीज़ ये की है कि जो एक मिनिस्ट्री ऑफ टेक्सटाइल के साथ में हमारा एक एमओयू साइन हुआ है, उस एमओयू के तहत कंप्यूटर लिटरेसी प्रोग्राम में कोई भी बुनकर समुदाय के व्यक्ति अगर एडमिशन लेते हैं तो उसके लिए फ्री होगा। उसके अलावा बुनकर समुदाय के व्यक्तियों के लिए बीपीपी कार्यक्रम, बैचलर प्रिपेरेटरी कार्यक्रम भी फ्री होगा, जो मैं बता रहा था अभी आपको ब्रिज प्रोग्राम है।
जी। जी।
तो ये दोनों शैक्षिक कार्यक्रम बुनकर समुदाय के तो काफ़ी व्यक्ति रहते हैं madhyapradesh में, जैसे खरगोन एरिया है, हमारे बालाघाट एरिया में चंद, ये चंदेरी महेश्वर, ये सारे के सारे बुनकर समुदाय के व्यक्तियों की जो आजीविका है उनको सशक्त करने के लिए ज़रूरी है कि उनको हायर एजुकेशन से जोड़ा जाए।
चंदेरी है। जी।
तो इसके लिए उन्नत भारत अभियान के तहत हमने एक खास पहल की है, और मैं बल्कि आपके प्रोग्राम के माध्यम से उन सभी लोगों को कहूँगा कि जो इस कार्यक्रम को देख रहे हैं कि वो हमसे कांटेक्ट करें, क्योंकि हम ये एक बहुत स्पेशल वेलफेयर स्कीम्स हैं गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की, जिसके तहत हम इन लोगों को खास बेनिफिट दे रहे हैं।
जी।
तो ये देखिए, ये सारी की सारी चीज़ें एक आम आदमी तक पहुँचने के उपाय हैं। और ऑब्वियसली डिजिटल इंडिया के बारे में आप बात कर रहे हैं तो डिजिटल मीन्स से लोगों तक सर्विसेज देना, ये सब हमारे हमारे रोज़मर्रा की ज़िंदगी में शामिल है।
जी बिल्कुल, तो डिजिटल इंडिया को हम मिलाकर काफ़ी अच्छी गुणवत्ता जो है हासिल हासिल कर रहे हैं।
इग्नू के हाँ जी हाँ
हमें बात करते हैं अगर कि जिस तरीके से जो कोर्सेज हैं, इग्नू के कोर्सेज जो है वो बहुत ही अलग होते हैं, जो कि कहीं नहीं होते वो इग्नू कोर्स होते हैं।
जी हाँ
तो अभी फ़िलहाल किस तरह के कोर्सेज हैं जो आप लोगों ने नए लॉन्च किए हैं, जो भी नए कोर्सेज हैं प्रदेश में, और इसके अलावा जो आपके जो इग्नू का एक जो पैटर्न है, परीक्षा का पैटर्न है, तो उसमें जो कोर्सेज हैं, तो कई लोगों को ये मन में आशंका होती है कि क्या वो अपनी नियमित पढ़ाई के साथ कोई ऐसा कोर्स कर सकते हैं इग्नू का, या कौन-कौन से कोर्सेज जो वो दो साथ में कर सकते हैं?
जी। देखिए, मैं आ, दो दोनों प्रश्नों का अलग अलग जवाब दूँगा। पहली बात तो यह है कि आपने कहा कि इग्नू के एकेडमिक प्रोग्राम्स के बारे में करीब 225 से ज़्यादा एकेडमिक प्रोग्राम्स हम चलाते हैं। ये काफ़ी अच्छे खासे प्रोग्राम्स का संकलन है और इनमें से काफ़ी सारे प्रोग्राम्स हमारे madhyapradesh में चल रहे हैं, जबलपुर में भी हैं, madhyapradesh ये इधर भोपाल में भी हैं।
जी। जी।
और देखिए, इन प्रोग्राम्स के अब इतने प्रोग्राम्स के बारे में एक साथ बताना मेरे लिए संभव नहीं होगा, लेकिन एक बात मैं कहना चाहूँगा, हमारे समाज प्रत्येक वर्ग के हर एक व्यक्ति के लिए कोई ना कोई प्रोग्राम है। अगर आप एक किसान हैं तो हमारे पास आपके लिए प्रोग्राम है, अगर आप एक बेरोजगार नवयुवक है हमारे पास प्रोग्राम है, आप कोई गृहिणी है उसके लिए हमारे पास प्रोग्राम है, हमारे पास कोई गवर्नमेंट के सपोज उसमें एक वर्किंग को, कोई भी वर्किंग कोई भी प्रोफेशनल्स हैं उनके लिए हमारे पास प्रोग्राम है।
जी। जी।
किसी भी स्तर पर हमारे पास हर तरीके के प्रोग्राम्स हैं। जैसे कि मैंने कहा कि एक एग्रीकल्चर प्रोग्राम्स हमारे पास छोटे छोटे छः छः महीने डेयरी फार्मिंग के, जैसे कि madhyapradesh में हमने खास इनिशिएटिव लिया था गवर्नमेंट ऑफ madhyapradesh के सपोर्ट से कि वो दो महीने का एक डेयरी का एक अवेयरनेस का हमने दो महीने का कार्यक्रम चलाया था और गवर्नमेंट ऑफ madhyapradesh ने उनको स्पॉन्सर किया था।
जी।
और ऐसे बड़ी संख्या में इन लोगों को जो कि गाँव के बेरोजगार नवयुवक थे उनको हमने डेयरी फार्मिंग के एरिया में अवेयरनेस प्रोग्राम कराया दो दो महीने का, जो अभी भी चल रहा है। तो ये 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 तो, तो, तो ये तो, तो जैसे ये ये मैं मिसाल के तौर पे बता रहा हूँ, तो मतलब एक आमतौर पर गाँव में रहने वाला बेरोजगार व्यक्ति शायद कभी नहीं सोच पाता होगा उसके लिए डेयरी फार्मिंग के बेस में डिस्टेंस एजुकेशन से क्या कर सकता है।
काफ़ी रोजगार मूलक कार्यक्रम काफ़ी है। जी। जी, जी।
तो इग्नू में ये जो कोलेबोरेशन और नेटवर्किंग के माध्यम से ये सारी चीज़ें की जा रही हैं।
जी।
और उसी तरीके से अगर आप कि जैसे स्कूल ड्रॉप आउट्स हैं उनके लिए हमारे पास सारे उच्च शिक्षा के दरवाजे उनके लिए खुले हैं। एक गृहिणी है उसके लिए हमारे पास चाइल्ड केयर के लिए पर प्रोग्राम है, चाइल्ड केयर एंड न्यूट्रिशन पर रिलेटेड प्रोग्राम्स हैं, आंगनवाड़ी वर्कर्स हैं उनके लिए प्रोग्राम है, आशा वर्कर्स हैं उनके लिए हमारे पास न्यूट्रिशन एंड चाइल्ड केयर के प्रोग्राम्स हैं, न्यूट्रिशन और हेल्थ एजुकेशन के प्रोग्राम्स हैं, गवर्नमेंट के पुलिस फोर्स के ऑफिशियल्स हैं तो उनके लिए एंटी ह्यूमन ट्रैफिकिंग हमारे पास है, हमारे पास सर्टिफिकेट इन ह्यूमन राइट्स का प्रोग्राम है, डिजास्टर मैनेजमेंट का प्रोग्राम है।
जी।
मैं आपको एक बात खासतौर पर यहाँ पर कहना उचित समझता हूँ कि हमारे madhyapradesh के जितने भी सीनियर गवर्नमेंट ऑफिशियल्स हैं उनमें से अच्छे खासे वर्ग हमारे इग्नू के शैक्षिक कार्यक्रमों में से जुड़े हुए हैं, सीनियर आईएएस ऑफिसर्स।
जी। जी।
जो कि उनको इग्नू के एक शैक्षिक कार्यक्रम बहुत महत्वपूर्ण लगते हैं, क्योंकि वो उनके सीधे के सीधे वर्क प्लेस की रिक्वायरमेंट से जुड़े हुए हैं। रूरल डेवलपमेंट के हमारे प्रोग्राम्स हैं, छः महीने का भी प्रोग्राम है, एक साल का भी है, हमारे पास उसकी मास्टर्स डिग्री भी है, पीजी डिप्लोमा, सभी स्तरों पर प्रोग्राम है।
मतलब जितना आप सोच सकते हो समाज में और जो विषय हो सकते हैं, जो विषय हो सकते हैं, सभी विषय के कार्यक्रम हैं।
तो तो आप तो जहाँ तक आपकी सोच जा सकती है उसके लिए आपके पास हमारा एक प्रोग्राम अवश्य उपलब्ध होगा कि आप आएँ हमारे नज़दीकी कोई भी अध्ययन केंद्र में सूचना ले लें, या हमारे ऑनलाइन एडमिशन्स के लिए वहाँ देखें तो आप सारे प्रोग्राम्स के लिए आपको वहाँ पर डिटेल्स मिल जाएंगी। आप क्षेत्रीय केंद्र में कांटेक्ट करें और कोई आपको कोई अपॉइंटमेंट लेने की ज़रूरत नहीं है, रीजनल डायरेक्टर से आप जब चाहें आके मिलें। तो ये सभी बातें हमारे जो भी स्टूडेंट्स इस प्रोग्राम को अगर देख रहे हैं तो मैं उनसे आग्रह करना चाहूँगा कि आएँ, हमसे मिलें, हमारे अध्ययन केंद्र के समन्वयकों से मिलें, हमसे मिलें। हमारे सारे अध्ययन केंद्र के समन्वयकों के फ़ोन नंबर्स उनके मोबाइल नंबर वेबसाइट पर है, तो वो सीधे भी कॉन्टैक्ट कर सकते हैं।
जो मैं मेरा प्रश्न था, दूसरा प्रश्न था कि वो कि किस कौन से कोर्सेज हैं जो कि नियमित छात्र भी कर सकते हैं अपनी नियमित पढ़ाई के साथ, जो कि काफ़ी ऐसे कोर्सेज हैं उपयोगी जो आपने बताया है कि लोग करना चाहते हैं, लेकिन वो दो डिग्री डिप्लोमा या एक साथ कर सकते हैं नहीं कर सकते, ये दुविधा एक रहती है।
हाँ, आपका दूसरा जी हाँ, ये, ये बहुत महत्व जी, ये बहुत बड़ा प्रश्न लोगों के दिमाग में रहता है। देखिए, दो प्रोग्राम्स करने वाली जहाँ तक बात है, अगर कोई कहीं दूसरे विश्वविद्यालय से कोई कोर्स कर रहा है तो हमारे विश्वविद्यालय से छः महीने का एक कार्यक्रम और कर सकता है।
जी।
मैं छः महीने का इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि ये कार्यक्रम ये जो कहीं किसी पढ़ रहा है ना, तो उनके लिए बहुत महत्वपूर्ण है छः छः महीने के कार्यक्रम, उनकी एम्प्लॉयबिलिटी बढ़ाने के लिए। अब जैसे कि मैंने कहा कि अगर कोई यहीं से बीए कर रहा है तो हमारे यहाँ से फिर यहाँ से एक डिग्री प्रोग्राम नहीं कर सकता, लेकिन छः महीने का कार्यक्रम कर सकता है। ये एड ऑन प्रोग्राम्स अलाउड है, लेकिन दो डिग्रीज अलाउड नहीं है एक साथ। तो उसके बारे में अभी यूजीसी को एक कोई निर्णय लेना बाकी है, तो जब तक वो निर्णय नहीं हो जाता तब तक ये अलाउड नहीं है।
जी, दो डिग्री
अभी मैं इन सभी छात्रों से ये कहना चाहूँगा कि आप बहुत बड़ा कोर्स ना कर रहे हैं, एक एक्स्ट्रा कोर्स करने से दिक्कत होगी। आप जैसे अगर बीए कर रहे हैं किसी प्रोग्राम से तो हमारे यहाँ से दूसरा कर लें। अगर कोई बीएड का स्टूडेंट है, किसी परंपरागत विश्वविद्यालय से बीएड कर रहे हैं, तो आप हमारे यहाँ से सर्टिफिकेट इन गाइडेंस करें, वो बहुत अच्छा प्रोग्राम है।
जी।
सर्टिफिकेट इन गाइडेंस टीचर्स के लिए खासतौर पर बनाया गया। Certificate in teaching of English करें, certificate in teaching of primary school mathematics करें, सर्टिफिकेट इन वैल्यू एजुकेशन करें। कई सीरीज ऑफ प्रोग्राम्स हैं जो स्कूल टीचर्स के लिए हैं केवल।
मतलब कुल मिला के आप अपने नियमित अध्ययन के साथ साथ सर्टिफिकेट कोर्स कर प्रोग्राम कर सकते हैं साथ में, और वो मान्य भी होंगे, वो मान्य
हाँ, सर्टिफिकेट प्रोग्राम कर सकते हैं, लेकिन डिग्री प्रोग्राम या डिप्लोमा प्रोग्राम अभी नहीं कर सकते। वो मान्य होगा, अगर छह महीने का करें तो मान्य होगा।
छः महीने तक के जो प्रोग्राम है वो मान्य होंगे।
जी
बस मेरा एक अंतिम प्रश्न है, बड़ी संक्षिप्त में जानना चाहूँगा कि आगे की क्या योजना है, क्या आप और करने वाले हैं इग्नू को लेकर उच्च शिक्षा के क्षेत्र में?
जी हाँ, देखिए, इग्नू के को के पास में अपार संभावनाएं हैं और वो सबसे बड़ी बात इसलिए है कि इग्नू सीधे के सीधे विकास की इस पूरी प्रक्रिया से जुड़ा हुआ विश्वविद्यालय है। विकास को के अपने ऑब्जेक्टिव्स को पूरा करने के लिए सरकार को जिन जिन स्तरों पर इग्नू की आवश्यकता होगी, इग्नू उन स्तरों पर सरकार के साथ रहेगा और इन सभी क्षेत्र में नए नए प्रोग्राम्स लेके आएगा, ताकि लोगों की कैपेसिटी बिल्डअप हो, ताकि वो विकास की प्रक्रिया में भागीदार बन सकें, ताकि उनकी उनकी क्षमताओं का पूरा उपयोग किया जा सके। तो आज इग्नू के प्रोग्राम इसीलिए डिफरेंट है, आज इग्नू के प्रोग्राम्स की इसीलिए इतनी ज़्यादा डिमांड है। आपको, आप कल्पना नहीं कर सकते कि इग्नू ने जब अपने शुरू किया था उन्नीस सौ सत्तासी से अपने कोर्सेज देना शुरू किया था, तो उस वक्त करीब 5000 की इनरोलमेंट स्ट्रेंथ के साथ में हमने अपने शैक्षिक कार्यक्रम शुरू किए थे, जो कि आज 30 लाख से भी ज़्यादा स्टूडेंट्स, एक्टिव स्टूडेंट्स हमारे यूनिवर्सिटी में पढ़ रहे हैं। और इतना ही नहीं, इसका नेटवर्क तैंतालीस अन्य देशों तक फैल गया है। तो इतना फास्ट एक्सपेंड करने वाला मुझे लगता है कि ये विश्व का पहला विश्वविद्यालय है, जो ये तीन दशकों के अंतराल में इसमें जो ग्रोथ हुई है पाँच हज़ार से लेकर तीस लाख से भी ज़्यादा, आप सोच सकते हैं कि ये अकल्पनीय है।
जी बिल्कुल। तो उमेश चंद्र जी, जिस तरीके से आपने बताया कि इग्नू जो है लगातार उच्च शिक्षा के क्षेत्र में काम कर रहा है और अपनी आगे कई सारी योजनाएं हैं जिन पर कि वो डिजिटल इंडिया पे आगे बढ़ के या तकनीक पे आगे बढ़कर जिस तरीके से आगे अपने आप को और लोगों को सुविधाएं देगा और लोगों को उस शिक्षा के क्षेत्र में नई नई जो अवसर है वो प्रदान करेगा।
जी बिल्कुल, विश्वविद्यालय अब बहुत जल्दी, जी हाँ, हम
हमसे बात करने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद आपका।
जी जी बहुत बहुत धन्यवाद।
ये थे हमारे साथ डॉक्टर उमेश चंद्र पांडे, जो कि इंदिरा गांधी राष्ट्रीय विश्वविद्यालय के क्षेत्रीय निदेशक हैं। अगले हफ्ते फिर हम किसी शख्सियत से मिलेंगे, तब तक आज्ञा दीजिए, नमस्कार।